Good morning, आज हम जिस problem के बारे में बात करेंगे वो actually देखने में काफी आम समस्या लगती है लेकिन वो समस्या तब पढ़ने लगती है जब वो एक बहुत जादा ही critical रूप ले लेती है हम बात कर रहे हैं words की जिने हम हिंदी में मस्य कहते हैं आपने देखा होगा कि आपकी body पे कई बार बिना बज़े बहुत सारे मस्य निकलने लगती हैं ये कोई साधारन बात नहीं बलकि एक problem कहें या फिर एक disease है जो की आगे चलके अगर आपने इसका इलाज शुरुवात में नहीं किया तो ये काफी बड़ी समस्या भी बन सकती है इसलिए हमें वक्त रहते इसका इलाज करके इसे हमें जड़ से खतम करना चाहिए चलिए देखते हैं कि ऐसा कौन सा plant है जो कि इस बीमारी से हमें निजात दे सकता है हम बात कर रहे हैं सौंकस पिशेस की जो की हिंदी में हम जिसे दूदी के नाम से भी जानते हैं लेकिन य यह जो वर्ड है यह काफी plants के लिए common है इसे हम दूदी इसलिए होते हैं क्योंकि इसमें latex पाया जाता है और यह आपके skin के लिए बहुत ही अच्छी remedy होती है इसे आप अगर अपनी skin पर regular apply करेंगे तो आप देखेंगे within two weeks आपके जो भी मसे हैं वो खतम हो जाएंगे आपको इसकी leaves लेनी है especially जो इसकी young leaves होती है उनको लेकर उसे piece कर और अगर आप जहां भी आपका affected area है वहाँ पर लगाएं तो आप देखेंगे कि वो धीरे धीरे खतम हो जाएंगे यह plant आपकी बहुत सारी diseases में भी useful होता है जैसे आपके toothache में या फिर कोई भी skin inflammation में भी य useful है तो चलिए देखते हैं इस plant को और गौर से देखिए क्योंकि यह एक weed plant है और weed plant आप जानते हैं कि एक unwanted plant होता है जिसे हम grow नहीं करते वो अपने आप ही grow कर जाता है तो इसे उखाड़ने से पहले चलिए इसके medicinal uses जान लेते हैं जिससे अगर भविश में यह plant हमें देखे तो हम इसका प्रयोग अपने किसी भी बिमारी के लिए आराम से करते हैं झाल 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 झाल